Hello everyone, welcome back to Current Affairs by Ravi YouTube channel. और आज के वीडियो में जो है हम भारत में वर्तमान में कौन क्या है 2024 से जुड़े इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन देखेंगे। ये जो लिस्ट है ये एकदम अपडेटेड लिस्ट है, ठीक है। तो आप वीडियो के साथ एंड तक बने रहिए क्योंकि अपॉइंटमेंट से जुड़ा जो क्वेश्चन है वो एग्जाम में ज़रूर आता है। एक ना दो क्वेश्चन जो है आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे अपॉइंटमेंट से जुड़े। तो चलिए आज के इंपॉर्टेंट सेशन को स्टार्ट करते हैं हमारे वेरी फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। आप वीडियो के साथ एंड तक बने रहें क्योंकि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल टॉपिक है ये सभी आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपका है, सीआईएसएफ की प्रमुख बनने वाली जो पहली भारतीय महिला बन गई हैं फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है Neena Singh. Option number B जो है करेक्ट आंसर रहेगा। नीना सिंह जो है फ्रेंड्स ये सीआईएसएफ की प्रमुख बनने वाली पहली भारतीय महिला बन गई है। आप इन्हें जो है इमेज के थ्रू भी देख सकते हैं। ये है नीना सिंह, ठीक है। देखिए आईपीएस अधिकारी हैं नीना सिंह जो कि सीआईएसएफ की नई प्रमुख नियुक्त हुई हैं। क्वेश्चन में बात आई है सीआईएसएफ की। CISF stands for Central Industrial Security Force, जिसकी की स्थापना कब करी गई थी? 1969 में। वहीं अगर बात करें इसके मुख्यालय की तो फ्रेंड्स इसके मुख्यालय जो हैं ये नई दिल्ली में स्थित हैं और करंट में जो सीआईएसएफ के अध्यक्ष हैं उनका नाम है नीना सिंह। इसी के साथ जो आपका आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी कि सीआरपीएफ का महानिदेशक जिसे कि डीजी कहा जाता है, ये किसे नियुक्त करा है? तो right answer option number A है आपका अनीश दयाल सिंह जो है फ्रेंड्स ये सीआरपीएफ के नए डीजी बन गए हैं। अनीश दयाल सिंह जो है ये मणिपुर कैडर के 1988 बैच के अधिकारी हैं और केंद्र सरकार ने 28 दिसंबर 2023 को जो है उन्हें डीजी नियुक्त करा है। क्वेश्चन में बात आई है सीआरपीएफ की यानी कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की। इसकी जो स्थापना है फ्रेंड्स ये हुई थी 1939 में। अगर वहीं बात करें इसके मुख्यालय की तो इसके मुख्यालय जो है ये नई दिल्ली में स्थित है। करंट में जो इसके महानिदेशक हैं वो बन गए हैं अनीश दयाल सिंह। इसी के साथ आपका next question, Bombay stock exchange यानी कि बीएसई के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? Right answer is option number C, Pramod Agarwal जो हैं फ्रेंड्स इन्हें बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त करा गया है। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड जिसे कि सेबी कहा जाता है फ्रेंड्स, इन्होंने बीएसई के अध्यक्ष के रूप में कोल इंडिया के पूर्व प्रमुख जिनका नाम है प्रमोद अग्रवाल, इनकी नियुक्ति को मंजूरी दी। इनकी नियुक्ति जो है ये 17 जनवरी 2024 से प्रभावी होगी। और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की बात आई है हमारे क्वेश्चन में तो इस, इसकी जो स्थापना करी गई थी वो करी गई थी 9 जुलाई 1875 को और मुख्यालय मुंबई में है। नेक्स्ट देखिए, भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ यानी कि फिक्की के जो नए अध्यक्ष बन गए हैं फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer is option number B, Anish Shah जो हैं ये फिक्की के नए अध्यक्ष बन गए हैं। भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ यानी कि फिक्की की जो स्थापना है ये हुई थी 1927 में और इसके मुख्यालय जो है फ्रेंड्स ये नई दिल्ली में स्थित है।
इसी के साथ आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आज का, केंद्र सरकार ने भारत तिब्बत सीमा पुलिस यानी कि आईटीबीपी का जो नया महानिदेशक नियुक्त करा है फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? तो वो है Rahul Rasgotra. Option number B is the correct answer of this question. Rahul Rasgotra जो है ये मणिपुर कैडर के 1989 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। क्वेश्चन में बात आई है आईटीबीपी की। आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करें आईटीबीपी से जुड़े। तो आईटीबीपी की जो स्थापना है ये 24 अक्टूबर 1962 को करी गई थी। अगर वहीं बात करें इसके मुख्यालय की तो फ्रेंड्स इसके मुख्यालय जो है ये नई दिल्ली में स्थित है। करंट में जो इसके महानिदेशक बन गए उनका नाम है राहुल रसगोत्रा। नेक्स्ट देखिए, Indian Council for Forestry Research and Education की जो पहली महिला महानिदेशक बनी है उनका क्या नाम है? ऑप्शन नंबर सी जो है राइट आंसर रहेगा आपका इस क्वेश्चन का। श्रीमती कंचन देवी जो है फ्रेंड्स ये Indian Council of Forestry Research and Education की पहली महिला महानिदेशक बन गई हैं। आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करें। तो कंचन देवी को जो है Indian Council for Forestry Research Education की महानिदेशक जो है वो नियुक्त करा गया। कंचन केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के तहत जो है आईसीएफआरई के इस पद को संभालने वाली जो है फ्रेंड्स पहली महिला अधिकारी बनी है। आईसीएफआरई जो है इसकी स्थापना करी गई थी 1989 में और इसके मुख्यालय देहरादून में लोकेटेड है। ये जो है एक स्वायत्त संस्था है। नेक्स्ट देखिए, पांडिचेरी विश्वविद्यालय के पदेन चांसलर के रूप में जो है वो किसे नियुक्त किया गया? Right answer is option number A, Jagdeep Dhankhar ji, जो कि करंट में हमारे उपराष्ट्रपति हैं, इन्हें जो है पांडिचेरी विश्वविद्यालय के पदेन चांसलर के रूप में नियुक्त करा गया। आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जानते हैं इस क्वेश्चन से रिलेटेड। तो देखिए, भारत के उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ को जो है पांडिचेरी विश्वविद्यालय का पदेन चांसलर नियुक्त किया गया है। ये नियुक्ति जो है ये पांडिचेरी विश्वविद्यालय अधिनियम 1985 के कानून वन वन में संशोधन के परिणाम स्वरूप हुई है। नेक्स्ट देखिए, भारतीय मूल के किस व्यक्ति को ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन का अध्यक्ष जो है वो नियुक्त किया गया? Right answer is option number A, Sameer Shah को जो है फ्रेंड्स ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है और ये भारतीय मूल के हैं। ब्रिटिश सरकार ने ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन के नए अध्यक्ष के रूप में सेवा करने के लिए समीर शाह को चुना है और बीबीसी जो है ये सबसे बड़े टेलीविज़न नेटवर्क में से एक है जो कि दुनिया भर के विभिन्न देशों में समाचार कार्यक्रम को प्रसारित करता है। बीबीसी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको बता देती हूँ। तो करंट में जो बीबीसी के अध्यक्ष हैं उनका नाम है रिचर्ड शार्प। वहीं अगर बात करें बीबीसी की स्थापना की तो इसे 18 अक्टूबर 1922 में स्थापित किया गया था। ठीक है, मुख्यालय इसके जो हैं ये लंदन में है।
नेक्स्ट है, भारतीय सशस्त्र बल यानी कि आईएएफ में भारत की पहली महिला सहायक डी कैंप के रूप में जो है वो किसे नियुक्त किया गया? Right answer is option number A, Manisha Padhi को। वायुसेना की महिला अधिकारी स्क्वाड्रन लीडर मनीषा पाड़ी को भारतीय सशस्त्र बल में भारत की पहली महिला सहायक डी कैंप के रूप में जो है वो नियुक्त किया गया है। स्क्वाड्रन लीडर मनीषा पाड़ी को मिजोरम के राज्यपाल डॉक्टर हरि बाबू कंभमपति ने जो है फ्रेंड्स एट डी कैंप नियुक्त करा है। इसी के साथ आपका next question, International Institute for the Unification of Private Law के लिए चुनी जाने वाली पहली भारतीय महिला जो है वो कौन बनी? Right answer is option number A, Uma Shekhar. तो उमा शेखर जो है ये International Institute for the Unification of Private Law के लिए चुनी जाने वाली पहली भारतीय महिला बनी है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करूँ तो उमा शेखर प्रतिष्ठित रोम स्थित संगठन की गवर्निंग काउंसिल में पद संभालने वाली पहली भारतीय महिला बन गई है फ्रेंड्स। क्वेश्चन में देखिए बात आई है International Institute for the Unification of Private Law की। इसके मुख्यालय है इटली के रोम में। सदस्यता इसकी जो है वो 65 राज्यों के पास है। गठन इसका हुआ था 1926 में। नेक्स्ट देखिए, जेल महानिदेशक का पदभार जो है वो किसने संभाला है? Right answer is option number A, Maheshwar Dayal ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त यानी कि सीआईसी जो हैं वो कौन बने? तो वो आपके बने गए हैं Hiralal Samariya. Option number A जो है एकदम सही आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का। देखिए हीरालाल सामरिया जो है ये भारत के बारहवें नंबर के मुख्य सूचना आयुक्त बने हैं और भारत का जो मुख्य सूचना आयुक्त है ये भारत के राष्ट्रपति द्वारा जो है नियुक्त केंद्रीय सूचना आयोग का क्या होता है, प्रमुख होता है। नेक्स्ट है, भारत के नए महासर्वेक्षक जो हैं वो कौन बने? Right answer is option number D, Hitesh Kumar S Makwana जो है फ्रेंड्स ये भारत के नए महासर्वेक्षक बने हैं। भारतीय सर्वेक्षण भारत का राष्ट्रीय सर्वेक्षण और मानचित्रण संगठन है। इसे जो है 1767 में स्थापित किया गया था और भारत के महासर्वेक्षक भारतीय सर्वेक्षण विभाग के प्रमुख हैं। ये जो है ये विभाग विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अधीन है। इसी के साथ आज का आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमा सड़क संगठन यानी कि बीआरओ के जो 28वें नंबर के महानिदेशक बने हैं वो कौन बने हैं? Right answer option number D रहेगा, रघु श्रीनिवासन जो है ये सीमा सड़क संगठन के 28वें नंबर के महानिदेशक बने हैं। बीआरओ को हिंदी में सीमा सड़क संगठन कहा जाता है, इंग्लिश में बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, जिसकी की स्थापना कब हुई थी? 7 मई 1960 को और मुख्यालय इसके कहाँ पे लोकेटेड है? नई दिल्ली में।
नेक्स्ट है आपका रिसर्च एंड एनालिसिस विंग यानी कि रो के जो नए प्रमुख बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो वो है Ravi Sinha. Option number B जो है करेक्ट आंसर रहेगा। इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी रो के जो नए प्रमुख बन गए उनका नाम है रवि सिन्हा। तो रिसर्च एंड एनालिसिस विंग इसका फुल फॉर्म होता है रो का, जिसकी की स्थापना 21 सितंबर 1968 को हुई थी और मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ जो है वो कौन बनी? Right answer is option number A, Jaya Verma Sinha जो है ये रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ बन गई हैं। भारतीय रेलवेज की देखिए क्वेश्चन में बात आई है, आइए आइए मैं कुछ आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देती हूँ इससे जुड़े। तो देखिए स्थापना इसकी हुई थी 16 अप्रैल 1853 को, नई दिल्ली में इसके मुख्यालय है। करंट में जो हमारे रेलवे मंत्री हैं उनका नाम है अश्विनी वैष्णव। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी कि एनजीटी के जो नए अध्यक्ष बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer is option number D, justice Prakash Srivastava जो हैं ये एनजीटी के नए अध्यक्ष बन गए हैं। एनजीटी को हिंदी में नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल कहा जाता है, जिसकी स्थापना करी गई थी 18 अक्टूबर 2010 को और मुख्यालय इसके जो है वो नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट है रेलवे सुरक्षा बल सेवा यानी कि आरपीएफएस के नए महानिदेशक कौन बने? Right answer option number C रहेगा मनोज यादव। मनोज यादव जो है ये आरपीएफएस के नए महानिदेशक बन गए हैं। फ्रेंड्स इस वीडियो में हम जितने भी क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं वो एकदम अपडेटेड क्वेश्चन है, ठीक है। तो आपको आपके एग्जाम से पहले अगर आपका 2024 में कोई एग्जाम है तो ये वीडियो देखनी है, ठीक है, वर्तमान में कौन क्या है से जुड़ी, क्योंकि ये एकदम अपडेटेड वीडियो है। अगर आप पुरानी वीडियो देखते हो तो आपके जो है क्वेश्चन के आंसर गलत हो सकते हैं, क्योंकि नियुक्तियाँ काफ़ी सारी चेंज हुई हैं, ठीक है। तो ये एकदम अपडेटेड लिस्ट है, इसलिए आपको आपके एग्जाम से पहले नियुक्तियों की जो है वर्तमान में कौन क्या है ये वाली वीडियो ज़रूर देख के जानी है, क्योंकि एग्जाम में ज़रूर क्वेश्चन आएगा और आपको गलत नहीं करना है वो क्वेश्चन, ठीक है। इसलिए आपने वीडियो को बिना स्किप करे हुए एंड तक देखना है और लास्ट में मुझे टू क्वेश्चन का जो है आंसर भी देना है टेस्ट का, ठीक है। तो देखिए आरपीएफएस की बात आई है ना, तो आरपीएफएस की स्थापना हुई थी सितंबर 1959 को, नई दिल्ली में इसके जो है वो मुख्यालय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आज का आपका, भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान एफटीआईआई के जो नए अध्यक्ष बने उनका क्या नाम है? Right answer is option number B, R Madhavan जो हैं ये भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान के नए अध्यक्ष बन गए हैं। भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान की जो स्थापना है ये 1960 में करी गई थी और मुख्यालय इसके महाराष्ट्र के पुणे में है। करंट में जो इसके निदेशक हैं उनका नाम है भूपेंद्र कैंथोला। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के सॉलिसिटर जनरल जो हैं वो कौन बने? Right answer is option number C, Tushar Mehta जो हैं ये भारत के सॉलिसिटर जनरल बन गए हैं। फ्रेंड्स सॉलिसिटर जनरल जो है वो होता क्या है तो इसके बारे में आपको बता दूं, भारत के लिए सॉलिसिटर जनरल जो है ये देश का दूसरा कानून अधिकारी है जो कि अटॉर्नी जनरल की सहायता करता है, ठीक है। भारत का जो महान्यायवादी है ये भारत सरकार के प्रथम विधि अधिकारी होते हैं, ये आपके लिए एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंट फैक्ट है। नेक्स्ट है भारतीय तटरक्षक बल यानी कि आईसीजी के जो 25वें महानिदेशक बने उनका क्या नाम है?
Right answer is option number C, Rakesh Pal जो हैं फ्रेंड्स ये भारतीय तटरक्षक बल के 25वें महानिदेशक बन गए हैं। क्वेश्चन में बात आई है भारतीय तटरक्षक बल की, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 1978 में। मुख्यालय इसके जो है वो नई दिल्ली में है और जो अतिरिक्त महानिदेशक बने हैं इसके उनका नाम है एस परमेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी कि सीबीआई के नए निदेशक जो हैं फ्रेंड्स वो कौन बन गए? तो वो आपके बन गए हैं Praveen Sood. Option number B जो है करेक्ट आंसर रहेगा। सीबीआई के नए निदेशक बन गए हैं प्रवीण सूद। सीबीआई को हिंदी में केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो कहा जाता है, जिसकी की स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1963 को। मुख्यालय इसके जो है ये नई दिल्ली में है। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करने से पहले आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे दूं, जो हमारी लास्ट 11 मंथ्स की Current Affairs की पेड पीडीएफ है वो लॉन्च हो चुकी है। अगर आपको बाई करनी है आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं W W dot Ravi books P D F dot com के नाम से है। इसी के साथ हमारी इंडियन Polity की पेड पीडीएफ भी लॉन्च हो चुकी है, जिसमें कि प्रीवियस ईयर के आपको सभी क्वेश्चंस मिलेंगे। अगर आपको दोनों ही पेड पीडीएफ खरीदनी है तो आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, जहाँ फिर इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेकआउट कर सकते हैं। आपको वहाँ पे इजीली जो है इनके लिंक्स मिल जाएंगे, आप वहाँ से इनको बाई कर सकते हैं और अपने exam की प्रिपरेशन को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। तो इसी के साथ बढ़ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के जो 14वें निदेशक बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है आपका विवेक भसीन। विवेक भसीन जो है ये भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के नए जो हैं निदेशक बन गए हैं। कौन से नंबर के? 14वें नंबर के। देखिए भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र की जो स्थापना है ये हुई थी 3 जनवरी 1954 को महाराष्ट्र के मुंबई में जो है इसके हेडक्वार्टर्स हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है भारत के नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस कौन बने? तो उनका नाम है आपका friends Anil Chauhan. Option number C correct answer रहेगा इस क्वेश्चन का। न्यू सीडीएस हैं ये भारत के। और सीडीएस के जो पद का गठन है फ्रेंड्स ये 1 जनवरी 2020 को हुआ था और जो भारत के पहले सीडीएस थे उनका नाम था जनरल बिपिन रावत जी। नेक्स्ट देखिए, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग यानी कि सीसीआई की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी? Right answer is option number C Ravneet Kaur. भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की स्थापना जो है फ्रेंड्स ये 14 अक्टूबर 2003 को की गई थी और इसके जो हेडक्वार्टर्स हैं ये नई दिल्ली में स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय महिला आयोग की वर्तमान अध्यक्ष कौन है? Right answer is option number B Rekha Sharma जो हैं ये राष्ट्रीय महिला आयोग की वर्तमान में अध्यक्ष हैं। और राष्ट्रीय महिला आयोग का जो गठन है फ्रेंड्स ये 1992 में हुआ था, नई दिल्ली में जो है वो इसके हेडक्वार्टर्स हैं। नेक्स्ट देखिए, सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ के नए महानिदेशक कौन बन गए? Right answer is option number C Nitin Agarwal जो हैं ये बीएसएफ के नए महानिदेशक बन गए हैं। बीएसएफ को हिंदी में सीमा सुरक्षा बल कहा जाता है और जिसकी की स्थापना 1 दिसंबर 1965 को हुई थी। नई दिल्ली में इसके जो हैं वो मुख्यालय है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, नीति आयोग के नए सीईओ कौन बन गए? Right answer option number A है बी वी आर सुब्रमण्यम जो है फ्रेंड्स ये नीति आयोग के नए सीईओ बन गए हैं।
नीति आयोग को राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान कहा जाता है, जिसकी स्थापना 1 जनवरी 2015 को हुई थी। मुख्यालय इसके फ्रेंड्स नई दिल्ली में है और करंट में जो नीति आयोग के अध्यक्ष हैं वो हमारे देश के पीएम मोदी जी हैं। नेक्स्ट है, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण यानी कि जीएसआई के नए महानिदेशक कौन बन गए? Right answer is option number D, Janardan Prasad जो हैं ये भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के नए महानिदेशक बन गए हैं। जीएसआई को हिंदी में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण कहा जाता है, जिसकी की स्थापना हुई थी 4 मार्च 1851 को। मुख्यालय इसके कहाँ पर है? कोलकाता में है। नेक्स्ट है, भारत के नए कानून मंत्री जो हैं वो कौन बने? तो वो बन गए हैं Arjun Ram Meghwal, option number A correct answer. Next देखिए, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड के जो नए अध्यक्ष बने फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number C, K V Shaji जो हैं ये नाबार्ड के नए अध्यक्ष बन गए हैं। नाबार्ड की स्थापना हुई थी 1982 में, मुख्यालय कहाँ पर है? मुंबई में है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ के जो नए अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number B, Sameer V Kamat जो हैं ये डीआरडीओ के नए अध्यक्ष हैं। डीआरडीओ को रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन कहा जाता है और जिसकी स्थापना हुई थी 1958 में, मुख्यालय इसकी जो है वो नई दिल्ली में है। नेक्स्ट है, भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति जो हैं फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number C, Draupadi Murmu ji जो हैं ये भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति हैं और ओडिशा के मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट की रहने वाली हैं ये। करंट में जो भारत के उपराष्ट्रपति हैं फ्रेंड्स, उनका भी आपको पता होना चाहिए। तो जगदीप धनखड़ जो कि चौदहवें नंबर के उपराष्ट्रपति बने हैं, ये करंट में हमारे इंडिया के जो है वाइस प्रेसिडेंट है। नेक्स्ट है, भारत के नए महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल जो हैं फ्रेंड्स, वो कौन बने? तो राइट आंसर आपका इस क्वेश्चन का क्या रहेगा? Option number A, R Venkataramani जो है ये भारत के नए महान्यायवादी बने। ये जो है भारत के सोलहवें नंबर के महान्यायवादी बने हैं। नेक्स्ट देखिए, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी कि एनसीबी के जो महानिदेशक बने फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number D, Satyanarayan Pradhan जो हैं ये एनसीबी के महानिदेशक बन गए हैं। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की बात आई है हमारे क्वेश्चन में, तो इसकी स्थापना करी गई थी फ्रेंड्स 17 मार्च 1986 को। मुख्यालय कहाँ पे है इसके? नई दिल्ली में। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष कौन बन गए? Right answer is option number A, Arun Kumar Mishra जो हैं ये एनएचआरसी के नए अध्यक्ष बन गए हैं। एनएचआरसी की जो स्थापना है फ्रेंड्स ये हुई थी ट्वेल्थ अक्टूबर 1993 को, मुख्यालय इसके नई दिल्ली में है। देखिए हम एक क्वेश्चन से जुड़े जो हैं और भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स कवर कर रहे हैं जो कि आपकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और आपकी मदद करेंगे आपके एग्जाम के टाइम पे। नेक्स्ट है, भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त जो बने हैं उनका क्या नाम है?
Right answer is option number B, Rajiv Kumar जो हैं फ्रेंड्स, ये भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त बन गए हैं। वहीं अगर बात करें करंट में भारत के उपचुनाव आयुक्त की तो उनका नाम है अजय भादु और निर्वाचन आयुक्त जो हैं वो है अनूप चंद पांडे और अरुण गोयल। ये आपने सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं वो याद रखने हैं। नेक्स्ट, भारतीय थल सेना के नए प्रमुख कौन बने? तो right answer option number B है आपका मनोज पांडे जो हैं ये भारतीय थल सेना के नए प्रमुख बन गए हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करूँ तो भारतीय थल सेना से जुड़े मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देती हूँ। भारतीय थल सेना की जो स्थापना है ये हुई थी एक अप्रैल 1895 को। नई दिल्ली में इसके मुख्यालय है और करंट में जो उप प्रमुख हैं उनका नाम है एम वी सुचेंद्र कुमार। नेक्स्ट है भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी कि सेबी की जो अध्यक्ष बनी फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer is option number D, Madhabi Puri Buch जो हैं ये सेबी की अध्यक्ष बनी है। सेबी को भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड कहा जाता है हिंदी में, इंग्लिश में कहा जाता है securities and exchange board of India, जिसकी की स्थापना हुई थी ट्वेल्थ अप्रैल 1992 को। मुख्यालय इसके जो है वो मुंबई में है। नेक्स्ट है केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड यानी कि सीबीआईसी के नए अध्यक्ष कौन बने? Right answer option number D रहेगा आपका संजय कुमार अग्रवाल जो है फ्रेंड्स ये केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड सीबीआईसी के नए अध्यक्ष बन गए हैं। सीबीआईसी की जो स्थापना है ये हुई थी एक जनवरी 1964 को, मुख्यालय इसके नई दिल्ली में है। इसी के साथ आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के नए सीईओ जो हैं वो कौन बन गए? तो वो आपके बन गए हैं Amit Agarwal. Option number C correct answer रहेगा। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण की जो स्थापना है ये 28 जनवरी 2009 को हुई थी और नई दिल्ली में इसके हेडक्वार्टर्स हैं। नेक्स्ट है भारत के जो पचासवें मुख्य न्यायाधीश बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer is option number D, Dhananjay Yashwant Chandrachud जो हैं ये भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो के जो अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स वो कौन है? Right answer is option number C, S Somanath current में इसरो के अध्यक्ष हैं। इसरो को हिंदी में कहा जाता है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। इसरो की जो स्थापना है फ्रेंड्स ये 15 अगस्त 1969 को की गई थी और इसके जो संस्थापक हैं उनका नाम है विक्रम साराभाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई के नए अध्यक्ष जो हैं वो कौन बने? Right answer is option number A, Roger Binny जो हैं ये भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई के नए अध्यक्ष बने हैं। आइए कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जानते हैं बीसीसीआई से जुड़े हुए। तो बीसीसीआई की स्थापना हुई थी 1928 में, मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में है। सचिव कौन है करंट में? जय शाह जो है इसके सचिव हैं और करंट में जो उपाध्यक्ष हैं फ्रेंड्स उनका नाम है राजीव शुक्ला।
नेक्स्ट देखिए, भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष जो हैं वो कौन बनी? Right answer is option number B, PT Usha जो कि एथलीट हैं, ये भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। भारतीय ओलंपिक संघ की स्थापना 1927 में हुई थी और मुख्यालय इसके नई दिल्ली में है। नेक्स्ट है आपका सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी की जो नई महानिदेशक बनी उनका क्या नाम है? Right answer is option number B, Rashmi Shukla. SSB की जो स्थापना है फ्रेंड्स ये करी गई थी 20 दिसंबर 1963 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी के नए महानिदेशक जो हैं वो कौन बन गए? Right answer is option number A, Subodh Kumar जो हैं ये एनटीए के नए महानिदेशक बन गए हैं। अगर बात करें एनटीए की स्थापना की हम तो 2017 में इसको स्थापित किया गया था और इसके जो मुख्यालय है फ्रेंड्स वो नई दिल्ली में है। नेक्स्ट है, भारत के नए लेखा महानियंत्रक यानी कि सीजीए जो है वो कौन बने? Right answer is option number B, S S Dubey जो हैं ये भारत के नए सीजीए बने हैं और ये जो है भारत के 28वें नंबर के लेखा महानियंत्रक बने हैं। कौन? S S Dubey. नेक्स्ट है, संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी के जो नए अध्यक्ष बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Option number A right answer रहेगा डॉक्टर मनोज सोनी जो हैं ये यूपीएससी के नए अध्यक्ष बन गए हैं। यूपीएससी की स्थापना की बात करें तो 1 अक्टूबर 1926 में इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय इसके जो है वो नई दिल्ली में है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि सीबीडीटी के नए अध्यक्ष कौन बन गए? Right answer is option number B, Nitin Gupta जो हैं ये सीबीडीटी के नए अध्यक्ष बन गए हैं। सीबीडीटी की स्थापना जो है ये हुई थी 1 जनवरी 1964 में आपकी और मुख्यालय इसके कहाँ है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट देखिए, परमाणु ऊर्जा आयोग के नए अध्यक्ष जो हैं फ्रेंड्स वो कौन बने? तो वो आपके बने हैं Ajit Kumar Mohanty. Option number C जो है एकदम करेक्ट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का। ये जो है परमाणु ऊर्जा आयोग के नए अध्यक्ष बन गए हैं। परमाणु ऊर्जा आयोग की बात आई है तो इसका गठन हुआ था 3 अगस्त 1948 को। मुख्यालय इसके जो है वो महाराष्ट्र के मुंबई में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के जो नए अध्यक्ष बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Option number A correct answer है संतोष कुमार यादव जो हैं ये रा, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के नए अध्यक्ष बन गए हैं। एनएचएआई की जो स्थापना है ये 1988 में हुई थी और इसके जो मुख्यालय हैं फ्रेंड्स ये हैं आपके नई दिल्ली में। नेक्स्ट है, बाईसवें वित्तीय आयोग विधि आयोग यानी कि लॉ कमीशन के अध्यक्ष जो हैं वो कौन बने? राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी, न्यायमूर्ति ऋतुराज अवस्थी जो हैं ये लॉ कमिश्नर के अध्यक्ष बने हैं बाईसवें, ठीक है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने? Right answer is option number D, Rajeev Laxman Karandikar जो हैं ये एनएससी के नए अध्यक्ष बने हैं। एनएससी को हिंदी में राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग कहा जाता है, जिसका गठन हुआ था 2005 में और मुख्यालय नई दिल्ली में है।
नेक्स्ट, भारत के नए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि सीएजी जो हैं वो कौन बने? Right answer is option number B, Girish Chandra Murmu जो है ये भारत के नए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक बन गए हैं। नेक्स्ट है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि यूजीसी के नए अध्यक्ष कौन बने? Right answer is option number B, M Jagdish Kumar जो हैं ये यूजीसी के नए अध्यक्ष बन गए हैं। यूजीसी जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना हुई थी 1956 के, मुख्यालय इसके आपके हैं नई दिल्ली में। देखिए हमारी जो लास्ट 11 मंथ्स की Current Affairs की पेड पीडीएफ है वो लॉन्च हो चुकी है, जिसमें कि आपको Current Affairs के टॉपिक वाइज क्वेश्चंस मिलेंगे। अगर आपको बाई करनी है आप हमारी वेबसाइट जरूर विजिट करिए, W W dot Ravi books P D F dot com के नाम से है। इसी के साथ जो हमारी इंडियन Polity की पेड पीडीएफ है, जिसमें कि प्रीवियस ईयर के सभी क्वेश्चन आपको मिलेंगे, जो भी क्वेश्चन exam में रिपीट हुए हैं वो सभी क्वेश्चन इसमें इंक्लूड करे गए हैं। तो आप इन दोनों पेड पीडीएफ्स को अपने exam से पहले ज़रूर खरीदिएगा और अपने अपकमिंग एग्जाम्स को जो है इजीली क्रैक करिएगा। दोनों के लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप वहां से ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। वहां से आप इन्हें इजीली बाई कर सकते हैं, या फिर आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट पिन मिलेगा, वहाँ पे भी आप लिंक्स पे क्लिक करके जो है इन्हें इजीली बाई कर सकते हैं अपने exam से पहले। तो अपने exam से पहले इन्हें ज़रूर बाई करिएगा और अपने exam को जो है अच्छे तरीके से क्रैक करिएगा। इसी के साथ आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष कौन बने? तो उनका नाम है friends Suman K Bery. Option number D जो है करेक्ट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का। ये नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष बन गए हैं। नेक्स्ट है, अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? Right answer is option number A, Kalyan Chaubey जो हैं ये अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के नए अध्यक्ष बन गए हैं। अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ जो है इसकी स्थापना हुई थी 23 जून 1937 को, मुख्यालय इसके जो है वो नई दिल्ली में है। नेक्स्ट देखिए, राज्यसभा के नए महासचिव जो हैं फ्रेंड्स वो कौन बने हैं? ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर रहेगा प्रमोद चंद्र मोदी जो हैं ये राज्यसभा के नए महासचिव बने हैं। अगर वहीं बात करें राज्यसभा के उपसभापति की तो इनका नाम भी आपको पता होना चाहिए, इनका नाम है हरिवंश नारायण सिंह। वहीं अगर बात करें राज्यसभा के विपक्ष के नेता की तो उनका नाम है मल्लिकार्जुन खड़गे। राज्यसभा में जो फ्रेंड्स सदन के नेता हैं उनका नाम है पीयूष गोयल। ये तीनों ही नियुक्तियां जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए, भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी कि एनएसए जो हैं वो कौन बने? Right answer is option number B, Ajit Doval जो हैं फ्रेंड्स ये भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं। एनएसए जो है इस पद का गठन हुआ था 1998 में और उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जो हैं करंट में हमारे उनका नाम है पंकज कुमार सिंह। नेक्स्ट देखिए, ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन यानी कि एबीसी के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं? तो राइट आंसर क्या रहेगा आपका? Option number A, Srinivas K Swami जो है, श्रीनिवासन के स्वामी जो है फ्रेंड्स ये एबीसी के नए अध्यक्ष बन गए हैं। ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन जो है इसकी स्थापना कब हुई थी आपकी? 1948 में और मुंबई में जो है इसके हेडक्वार्टर्स हैं। नेक्स्ट है, भारत के प्रवर्तन निदेशालय के प्रभारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया?
Right answer is option number D, Rahul Naveen को। इस ईडी की स्थापना जो हुई थी ये हुई थी आपकी 1 मई 1956 को और मुख्यालय इसके नई दिल्ली में है। नेक्स्ट देखिए, प्रेस सूचना ब्यूरो यानी कि पीआईबी के नए प्रधान महानिदेशक कौन बने? वो आपके बन गए हैं Manish Desai. Option number C correct answer रहेगा। इमेज के थ्रू आप इन्हें देख सकते हैं। और प्रेस सूचना ब्यूरो की बात आई है तो जिसकी स्थापना हुई थी 1919 में, मुख्यालय कहाँ पे है? तो नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, national association of software and services company के नए अध्यक्ष कौन बने? Right answer is option number B, Rajesh Nambiar जो हैं फ्रेंड्स, ये national association of software and services company यानी कि नैस्कॉम के जो है नए अध्यक्ष बने हैं। बात करें नैस्कॉम की तो नैस्कॉम की स्थापना हुई थी 1 मार्च 1988 को, मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट देखिए, आकाशवाणी और समाचार सेवा प्रभाग की जो नई प्रधान महानिदेशक बनी फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number D, doctor Vasudha Gupta. Next question, national cadet corps यानी कि एनसीसी के जो नए महानिदेशक बने उनका क्या नाम है? Right answer option number D रहेगा आपका, गुरवीर पाल सिंह जो हैं फ्रेंड्स, ये एनसीसी के नए महानिदेशक बन गए हैं। एनसीसी की बात आई है, एनसीसी की स्थापना हुई थी 1948 में, नई दिल्ली में इसके जो है मुख्यालय हैं और करंट में जो उप महानिदेशक हैं एनसीसी के उनका नाम है वीएम रेड्डी। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्राधिकरण के नए निदेशक कौन बने? राइट आंसर आपका इसका रहेगा option number A, Ganesan Kannabiran जो है फ्रेंड्स, ये एनएएसी के नए निदेशक बन गए हैं। एनएएसी स्थापित हुआ था 1994 में, मुख्यालय इसके जो है वो कर्नाटक के बेंगलुरु में है। नेक्स्ट है, भारतीय वायुसेना के जो नए उप प्रमुख बन गए उनका क्या नाम है? तो right answer option number A है आपका, आशुतोष दीक्षित जो है फ्रेंड्स, ये भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख बन गए हैं। भारतीय वायुसेना से जुड़े मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताती हूँ। तो इसकी स्थापना हुई 8 अक्टूबर 1932 को, मुख्यालय भारतीय वायुसेना के नई दिल्ली में है। करंट में जो वायुसेना प्रमुख हैं फ्रेंड्स उनका नाम है air chief marshal Vivek Ram Chaudhari और महानिदेशक जो है उनका नाम है संजीव कपूर। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, भारतीय वाणिज्य और उद्योग संघ यानी कि एसोचैम के जो नए अध्यक्ष बने उनका क्या नाम है? Right answer is option number C, Ajay Singh जो हैं ये एसोचैम के नए अध्यक्ष बन गए हैं। एसोचैम की बात करें स्थापना की तो इसकी स्थापना हुई थी 1920 में, मुख्यालय इसके जो हैं वो नई दिल्ली में है। नेक्स्ट देखिए, steel authority of India limited यानी कि सेल के नए अध्यक्ष कौन बने? Right answer is option number A, Amarendu Prakash. Important points cover करते हैं तो सेल का फुल फॉर्म है steel authority of India limited, जिसकी स्थापना हुई थी 19 जनवरी 1954 को। मुख्यालय कहाँ पे है सेल के? नई दिल्ली में।
नेक्स्ट है आपका question, institute of chartered accountants of India के नए अध्यक्ष कौन बने? तो राइट आंसर आपका क्या रहेगा friends? Option number D, Aniket Sunil Talati जो हैं ये आईसीएआई के नए अध्यक्ष बन गए हैं। आईसीएआई जो है इसकी स्थापना कब हुई थी आपकी? 1 जुलाई 1949 को नई दिल्ली में इसके जो हैं वो हेडक्वार्टर्स हैं। इसी के साथ आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय डेटा सुरक्षा परिषद यानी कि डीएससीआई के जो नए अध्यक्ष बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो राइट आंसर आपका क्या रहेगा? Option number C, Pramod Bhasin जो है फ्रेंड्स ये भारतीय डेटा सुरक्षा परिषद के नए अध्यक्ष बन गए हैं। नेक्स्ट है आप डीएससी की बात आई है ना, तो इसका गठन हुआ था अगस्त 2008 में। मुख्यालय कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश के नोएडा में। करंट में जो भारतीय डेटा सुरक्षा परिषद के सीईओ हैं फ्रेंड्स उनका नाम है विनायक गोडसे। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के नए निदेशक जो हैं वो कौन बन गए? तो राइट आंसर इसका आपका रहेगा option number C, Praveen Sharma. Next है, वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी? Right answer is option number D, Nallathambi Kalaiselvi जो हैं ये सीएसआईआर की पहली महिला महानिदेशक बन गई हैं। सीएसआईआर जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना करी गई थी 26 सितंबर 1942 को, नई दिल्ली में जो है इसके मुख्यालय हैं। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के नए महानिदेशक कौन बन गए? तो right answer option number T रहेगा आपका हिमांशु पाठक। आईसीएआर की बात आई है क्वेश्चन में, तो आइए इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जानते हैं। स्थापना आईसीएआर की हुई थी 15 जुलाई 1929 में, नई दिल्ली में जो है फ्रेंड्स इसके हेडक्वार्टर्स हैं करंट में। इसी के साथ आज का नेक्स्ट क्वेश्चन, खादी और ग्रामोद्योग आयोग यानी कि केवीआईसी के नए सीईओ कौन बने? वो आपके बन गए हैं Vineet Kumar. Option number B जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। इमेज के थ्रू आप इन्हें देख पा रहे हैं। केवीआईसी जो है इसकी स्थापना हुई थी 1956 में। मुख्यालय की बात करें तो मुंबई में केवीआईसी के मुख्यालय हैं। करंट में जो फ्रेंड्स अध्यक्ष हैं इसके वो हैं मनोज कुमार। केवीसी, केवीआईसी की जो फुल फॉर्म है इंग्लिश में वो क्या है? Khadi and village industries commission. Next देखिए, पंद्रहवें वित्त आयोग के जो अध्यक्ष बने उनका क्या नाम है? Right answer is option number A, Nand Kishore Singh जो हैं ये पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष बने हैं। नेक्स्ट देखिए, भारत के जो नए मुख्य आर्थिक सलाहकार बने फ्रेंड्स वो कौन बने? तो क्या राइट आंसर रहेगा? Option number A, V Anant Nageswaran जो हैं ये भारत के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार बने हैं। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी कि एनआईए के नए महानिदेशक कौन बन गए? Right answer option number A है आपका दिनकर गुप्ता जो हैं ये राष्ट्रीय जांच एजेंसी के नए महानिदेशक बन गए हैं। क्वेश्चन में बात आई है एनआईए की, तो एनआईए की स्थापना कब हुई थी? 2009 में। मुख्यालय की बात करें तो नई दिल्ली में इसके मुख्यालय हैं। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के गवर्नर कौन है? Right answer is option number A, Shaktikanta Das ji.
आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जानते हैं रिजर्व बैंक से जुड़े। तो भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना हिल्टन यंग आयोग की सिफारिशों के आधार पर की गई थी। किस अधिनियम के तहत? भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के तहत। स्थापना इसकी हुई थी 1 अप्रैल 1935 को। मुख्यालय जो है वो मुंबई में है। प्रथम जो भारतीय गवर्नर थे फ्रेंड्स, उनका नाम था सी डी देशमुख, ये भी इंपॉर्टेंट है। और वर्तमान में जो गवर्नर है वो है शक्तिकांत दास और 4 डिप्टी गवर्नर है इसके। नेक्स्ट देखिए, नागरिक उड्डयन महानिदेशक महानिदेशालय यानी कि डीजीसीए के नए महानिदेशक कौन बन गए? Right answer is option number B, Vikram Dev Dutt जो हैं फ्रेंड्स, ये डीजीसीए के नए महानिदेशक बन गए। डीजीसीए जो है इसका फुल फॉर्म होता है directorate general of civil aviation, जिसका कि मुख्यालय जो है वो नई दिल्ली में है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण के नए सीईओ कौन बन गए हैं? Right answer is option number A, G Kamala Vardhan Rao. FSSAI की बात आई है, फुल फॉर्म इसकी होती है food safety and standards authority of India, जिसको कि स्थापित करा गया था 5 सितंबर 2008 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष कौन बने? तो क्या राइट आंसर रहेगा आपका friends? Option number A, Vijay Sampla जो हैं ये एनसीएससी के नए अध्यक्ष बन गए हैं। एनसीएससी की बात आई है क्वेश्चन में, तो एनसीएससी का जो स्थापना है ये करा गया था 19 फरवरी 2004 को और नई दिल्ली में इसके जो हैं वो मुख्यालय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी कि बीपीसीएल के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बन गए? Right answer is option number B, G Krishna Kumar. BPCL का फुल फॉर्म होता है भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, जिसकी स्थापना हुई थी 1952 में, मुख्यालय इसके मुंबई में है। नेक्स्ट है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज यानी कि एनएसई के नए एमडी और सीईओ जो हैं वो कौन बन गए? तो क्या राइट आंसर रहेगा? Option number A, Ashish Kumar Chauhan जो है फ्रेंड्स, ये नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के नए एमडी और सीईओ बन गए हैं। एनएसई जो है इसका मुख्यालय है आपका मुंबई में और इसकी जो स्थापना करी गई थी वो करी गई थी 1992 में। नेक्स्ट है तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम यानी कि ओएनजीसी के नए अध्यक्ष कौन बन गए? Right answer is option number B, Arun Kumar Singh. ONGC stands for oil and natural gas corporation, जिसकी स्थापना कब हुई थी? 14 अगस्त 1956 को। मुख्यालय इसके जो हैं फ्रेंड्स वो नई दिल्ली में है। नेक्स्ट है आपका, वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष का क्या नाम है? Right answer is option number D, Om Birla. और वर्तमान में जो लोकसभा के नए महासचिव हैं उनका नाम है उत्पुल, उत्पाल कुमार सिंह।
नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, भारतीय रेलवे खानपान और पर्यटन निगम के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक, जहां फिर आप कह सकते हैं सीएमडी कौन बने? तो वो आपके बन गए हैं friends Sanjay Kumar Jain. Option number C जो है करेक्ट आंसर रहेगा। आईआरसीटीसी की बात आई है ना क्वेश्चन में, Indian railway catering and tourism corporation जो है इसका फुल फॉर्म है, जिसकी स्थापना कब हुई थी? 27 सितंबर 1999 को। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट देखिए, भारत के सबसे बड़े वाणिज्यिक बैंक भारतीय स्टेट बैंक यानी कि एसबीआई, इसके जो एमडी हैं फ्रेंड्स वो कौन नियुक्त हुए? तो इसके एमडी बन गए हैं Vinay Tones. Option number B correct answer रहेगा। एसबीआई जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना हुई थी 1 जुलाई 1955 को। मुख्यालय की बात करें तो मुंबई में इसके मुख्यालय हैं और करंट में जो एसबीआई के अध्यक्ष हैं उनका नाम है दिनेश कुमार खारा। नेक्स्ट देखिए, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के नए अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक यानी कि सीएमडी कौन बने? Right answer is option number A Koppu Sadashiv Murthy. Bharat heavy electricals limited जो है इसकी स्थापना हुई थी 13 नवंबर 1964 को। मुख्यालय जो है इसके नई दिल्ली में है। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन, आरबीआई ने अपना नया कार्यकारी निदेशक जो है वो किसे नियुक्त किया? Right answer is option number A Manoranjan Mishra को। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय आपदा मोचन बल के नए महानिदेशक जो हैं फ्रेंड्स वो कौन बने? तो राइट आंसर इसका आपका क्या रहेगा? Option number A Atul Agarwal, Atul Karwal. Atul Karwal जो है ये राष्ट्रीय आपदा मोचन बल यानी कि एनडीआरएफ के नए महानिदेशक बन गए हैं। एनडीआरएफ का फुल फॉर्म है नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स, जिसकी स्थापना हुई थी 19 जनवरी 2006 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट देखिए, भारत के जो नए विदेश सचिव बन गए फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो right answer option number C है आपका विनय मोहन क्वात्रा जो है ये भारत के नए विदेश सचिव बन गए हैं। नेक्स्ट देखिए, पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन की पहली महिला अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बनी? Right answer is option number B Parminder Chopra जो है फ्रेंड्स ये पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन की पहली महिला अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक बन गई। अगर वहीं बात करें इसकी स्थापना की तो जुलाई 1986 में इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय जो है वो नई दिल्ली में है। नेक्स्ट देखिए, प्रसार भारती के जो नए सीईओ बने उनका क्या नाम है? Right answer is option number C Gaurav Dwivedi जो है ये प्रसार भारती के नए सीईओ बन गए हैं। प्रसार भारती की बात आई है तो प्रसार भारती की जो स्थापना है ये 23 नवंबर 1997 को हुई थी। मुख्यालय कहाँ पे है प्रसार भारती के? नई दिल्ली में। नेक्स्ट है, आईसीआईसीआई बैंक के कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? Right answer is option number A Sandeep Banna को।
सीईओ है इसके करंट में संदीप बख्शी और इसकी जो स्थापना है ये 1994 में बड़ोदरा में की गई थी, मुख्यालय मुंबई में है। नेक्स्ट है स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप यानी कि एसपीजी के नए प्रमुख कौन बने? Right answer option number A है आलोक शर्मा। एसपीजी का फुल फॉर्म है स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप। एसपीजी जो है फ्रेंड्स ये भारत के प्रधानमंत्री की सुरक्षा के लिए गठित सशस्त्र बल है, जिसका कि गठन 8 अप्रैल 1985 को विशेष सुरक्षा समूह अधिनियम 1990 1988 के तहत हुआ था। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन बन गए? Right answer is option number C, doctor P D Vaghela. Next देखिए, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी कि एनएसजी के नए महानिदेशक कौन बने? Right answer is option number C, M A Ganapathy जो है फ्रेंड्स ये एनएसजी के नए महानिदेशक बन गए हैं। NSG stands for national security guard, जिसकी स्थापना 1986 में हुई थी और मुख्यालय जिसके हैं नई दिल्ली में। इसी के साथ हमारा लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, फिनो पेमेंट्स बैंक के जो नए अध्यक्ष के रूप में है फ्रेंड्स वो किसे नियुक्त किया गया? तो वो नियुक्त करा गया है रजत कुमार जैन को। Option number D correct answer रहेगा। ये थे हमारे हंड्रेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वर्तमान में कौन क्या है से जुड़े, जो कि एकदम अपडेटेड लिस्ट थी। अब मैं आपसे टू क्वेश्चन का टेस्ट लूंगी, जिसका आंसर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में देना है कंप्लीट वीडियो देखने के बाद। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका टेस्ट का जो है वो है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? फोर ऑप्शन आपके पास है, राइट आंसर कमेंट सेक्शन में आपने बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका टेस्ट का वो है सीआईएसएफ की प्रमुख बनने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? फोर ऑप्शन है आपके पास, राइट आंसर आपने कमेंट सेक्शन में बताना है। वीडियो आपको कैसा लगा ये भी आपने ज़रूर बताना है और नेक्स्ट वीडियो आपको जिस भी टॉपिक पे चाहिए ये भी आप मुझे बता सकते हैं। Current Affairs की हमारी पेड पीडीएफ के लिए आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, W W dot Ravi books P D F dot com के नाम से है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही आपको दोनों के लिंक्स मिल जाएंगे, आप ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा और वहाँ से इजीली बाई कर लीजिएगा। अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video and wish you all the very best for your upcoming exams.